Hi friends, welcome back to my channel Arifa fashion designer. आज इस वीडियो में हम टेलरिंग के लिए जो ज़रूरी मटेरियल है उस बारे में बात करेंगे। सो, सब में पहले हमारा है थ्रेड रिल। हम ये अकॉर्डिंग टू फैब्रिक मैच करके लेंगे। सेकेंड है हमारा, देखिए ये मशीन निडल है, ये है हेम निडल जिससे हम तुरपाई करते हैं ना। नेक्स्ट है हमारा ये है बकरम रोल। देखिए ये हम शर्ट के कॉलर्स में या फिर शलवार के बॉटम्स में यूज़ करते हैं। ये वन इंच वाला है। नेक्स्ट है सीज़र, ये फैब्रिक कट करने के लिए है। आप कोई भी सीज़र यूज़ कर सकते हैं। ये है देखिए बॉबिन केस और बॉबिन, ये फुल शटल मशीन का है bobbin case. Next is our stiff paper, या हम इसे कैनवस पेपर भी बोल सकते हैं। ये हमारे नेक डिज़ाइन में काम आएगा। देखिए ये है बुकरम शीट, वो जो हम पटियाला शलवार बनाते हैं ना उसमें हम इसे यूज़ करेंगे। थ्री इंचेस फोर इंचेस का कट करके बॉटम शलवार में यूज़ करेंगे इसको। देखिए ये है मार्कर, ये हम जब ड्राफ्टिंग डालते हैं ना तो उस पर मार्क करेंगे हम। देखिए ये बहुत ही आसानी से मार्क हो जाता है। नेक्स्ट इज़ चॉक पीस. अगर आपके पास मार्कर नहीं है तो आप चॉक पीस भी यूज़ कर सकते हैं। इसकी मार्किंग मुझे थोड़ा सा ठीक नहीं लगती, इसलिए मैं मार्कर ही यूज़ करती हूँ। फिर भी अगर आपके पास अगर नहीं है तो यूज़ कर सकते हैं। देखिए ये है लॉन्ग नोटबुक, हमें ड्राफ्टिंग ड्रॉ करने के लिए चाहिए। नेक्स्ट इज़ कार्बन पेपर, ये हम नेक पैटर्न ट्रेस करने के लिए यूज़ करेंगे। ये पेंसिल, ये स्केल। देखिए ये है कॉर्ड वाला पाइपिंग, जो हमारा शर्ट में या कुर्ती में स्लिट्स में इस्तेमाल होता है ना पाइपिंग, ये वो है। ये है मेजरिंग टेप, या आप इसे इंच टेप भी बोल सकते हैं। देखिए ये है हुक्स, ये जो ब्लाउज़ में यूज़ होते हैं ना टाकने के लिए। देखिए ये इस तरह से दिखते हैं।
आपको पता ही होगा हुक्स के बारे में। देखिए ये है बटन, शो बटन है ये, हम कुर्ती के नेक पे यूज़ करेंगे इसे। देखिए ये है इलास्टिक, ये गोल वाली इलास्टिक है, हम इसे शलवार में या कोई भी शलवार में इस्तेमाल कर सकते हैं हम। देखिए ये है हाफ इंच वाला इलास्टिक, ये हम स्कर्ट्स में यूज़ करेंगे। अभी के लिए इतना ही। Thanks for watching, like, share and subscribe.